नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कृष्णा। स्वागत है आपका करंट अफेयर की इस वीडियो में, जिसे आप यूटिलाइज कर सकते हैं किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए। इस वीडियो में आपको करना होगा क्वेश्चन अटेम्प्ट और बाद में आपको कमेंट करके बताना है कि आपका करेक्ट आंसर क्या है और बिल्कुल एंड में आप बताओगे स्कोर सही क्या है आपका, यानी कि आपने कितने क्वेश्चन के आंसर बिल्कुल सही अटेम्प्ट किए। इस क्वेश्चन की अगर बात करें, इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि Red Sea के साथ कौन-कौन सी ऐसी कंट्री है जो उसके साथ बॉर्डर शेयर करती है, यानी कि आपको वो सारी कंट्री बतानी है जिसका कोस्ट लाइन Red Sea के साथ कनेक्टेड है। और कंट्री के नाम आपको इस तरह से गिवन है। फर्स्ट कंट्री आपके पास जॉर्डन है, सेकंड कंट्री आपके पास सूडान है, थर्ड कंट्री आपके पास यमन और फोर्थ कंट्री आपके पास ओमान है। यानी कि इन चारों कंट्री में से, चारों देशों में से आपको आइडेंटिफाई करना है कि कौन सी कंट्री ऐसी है जो कि Red Sea के साथ समुद्र तट कह लो या फिर रेड कोस्ट लाइन शेयर करती है। तो ऑप्शन ए की बात करें, इसमें आपसे बोला जा रहा है कि फर्स्ट और सेकंड जो है वो बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि जॉर्डन और सूडान की बात की जा रही है। ऑप्शन बी में आपसे सेकंड ऑप्शन जो है आपके पास, उसमें सेकंड एंड थर्ड यानी कि सूडान और यमन के बारे में बोला जा रहा है, बिल्कुल करेक्ट है। ऑप्शन सी में आपसे बोला जा रहा है कि सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ, यानी कि जॉर्डन को छोड़ दीजिए, बाकी तीनों कंट्री जो है वो तीन कंट्री जो है ये सबके सब बॉर्डर शेयर करते हैं Red Sea के साथ में। और ऑप्शन डी में आपसे बोला जा रहा है फर्स्ट एंड फोर्थ, यानी कि जॉर्डन और जॉर्डन के अलावा जो ओमान है ये बॉर्डर शेयर करता है Red Sea के साथ। तो आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है, क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए। तो इस क्वेश्चन की अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो हमें एक बार देखना होगा ये Red Sea का मैप को, उसके बाद ही आप एक कंक्लूजन पे पहुंच पाओगे। तो देखिए ये है Red Sea. अगर वर्ल्ड मैप में अगर मैं बात करूं तो वर्ल्ड मैप में आप भी अगर इस बार जरूर देख लिया करें कि भाई इसकी लोकेशन कहाँ है। तो ये पूरा वर्ल्ड मैप है, ये वाला जो एरिया आता है इस पर्टिकुलर रीजन की अगर बात करें ये आपका Red Sea है। और इस Red Sea के साथ जो बॉर्डर शेयर करती कंट्री, पहले उनको देख लेते हैं कौन कौन सी कंट्री है और उसी के अकॉर्डिंग ही आपका आंसर होने वाला है। तो आप देख सकते हैं कि भी सऊदी अरेबिया शेयर करती है बाउंड्री, ठीक है, इजिप्ट शेयर करती है, सूडान शेयर करती है, इरिट्रिया शेयर करती है, यमन शेयर करती है। अब इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो हमें ऑप्शन दिए गए थे उसकी अगर बात करें तो सेकंड एंड थर्ड कंट्री है, ये बिल्कुल करेक्ट है। सेकंड एंड थर्ड का मतलब ये हुआ कि भी सूडान और यमन की बात करें, ये दोनों तो बॉर्डर शेयर करती है, हाँ जॉर्डन शेयर नहीं करती और ओमान भी शेयर नहीं करती क्योंकि इनकी लोकेशन इससे काफी दूर है। ठीक है, अगर आप मैप में देखें तो इनकी लोकेशन काफी दूर हो जाती है, इस वजह से नहीं शेयर करती। जैसे ये रहा ओमान और जॉर्डन की बात करें, जॉर्डन कहीं ये रहा, यहाँ पे जॉर्डन है जो कि एक लैंडलॉक कंट्री आप बोल सकते हो कि बॉर्डर शेयर नहीं करती। तो करेक्ट आंसर जो हमारा हो जाएगा बी हो जाएगा। इस क्वेश्चन में आपसे खादी विलेज इंडस्ट्री कमीशन के बारे में क्वेश्चन पूछा जा रहा है, जिसे शॉर्ट में KVIC भी बोला जा रहा है। और आपके सामने ये चार स्टेटमेंट दे दिए गए। ये फर्स्ट स्टेटमेंट है, उसके बाद ये सेकंड स्टेटमेंट है और फिर उसके बाद ये थर्ड स्टेटमेंट और फाइनली आपके पास ये फोर्थ स्टेटमेंट है। इन चारों स्टेटमेंट में से आपको करेक्ट यानी कि सही स्टेटमेंट चूज करना है, सिलेक्ट करना है और उसी के अकॉर्डिंग आपको ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है। स्टेटमेंट वन में बोला जा रहा है कि providing employment in rural area, यानी कि ग्रामीण क्षेत्रों में, रूरल एरिया में एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी क्रिएट करना KVIC का मेन काम है।
सेकंड स्टेटमेंट में आपसे बोला जा रहा है प्रोवाइडिंग सेलेबल आर्टिकल, यानी कि जो चीजें एक तरह से स्किल वगैरह चीजों से जो बनाई जाती है, काम करके जो बनाई जाती है, उन चीजों को तैयार करवाना ताकि उसे बेचा जा सके मार्केट में, ये काम करना होता है KVIC का। और थर्ड में आपसे बोला जा रहा है कि creating self reliance among the people and building up the strong rural community spirit, यानी कि गांव के अंदर लोगों के अंदर एक तरह से विश्वास भरना, आत्मविश्वास बढ़ाना उसका, ताकि वो अपनी कम्युनिटी को ठीक बना सके और मजबूत बन सके, ये इसका मेन मकसद है। और फोर्थ में आपसे बोला जा रहा है इसका अगर मेजर फंक्शन की बात करें तो हर विलेज के अंदर, हर एक विलेज के अंदर एक इंडस्ट्री सेटअप करना इनका मेन मकसद है जो खादी से रिलेटेड हो। तो चार स्टेटमेंट आपके सामने है, करेक्ट स्टेटमेंट चूज करना है आपको। ऑप्शन ए की बात करें तो फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ, ये तीन स्टेटमेंट आपको करेक्ट बताए जा रहे हैं। ऑप्शन बी में बात करें तो थर्ड को छोड़ दीजिए, बाकी जो रिमेनिंग स्टेटमेंट है वो सारे के सारे बिल्कुल करेक्ट है। और अगर आप बात करें ऑप्शन सी की तो इसमें आपसे बोला जा रहा है कि फोर्थ वाले को छोड़ दीजिए, बाकी सारे स्टेटमेंट करेक्ट है। और ऑप्शन डी में आपसे बोला जा रहा है कि भाई फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ चारों ही स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। तो आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है, क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लीजिए। तो इस क्वेश्चन की अगर करेक्ट आंसर की बात करें, यानी कि खादी विलेज कमीशन के बारे में बात करें, जिसे हमारी कंट्री में 1956 में एक लॉ पास करके, जिस लॉ का नाम है act of parliament Khadi and village industry commission setup किया था इस लॉ के तहत, और इसे फिर अप्रैल 1957 में हमारी कंट्री में सेटअप कर दिया गया था। क्योंकि इसे लॉ पास करके बनाया गया है तो आप ये बोल सकते हो ये एक स्टैच्यूटरी बॉडी है, यानी कि स्टैच्यूट करके लॉ पास करके इसे बनाया गया है। अगर इसके फंक्शन की बात करें तो फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड ये तीनों ही फंक्शन बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि आप ये बोल सकते हो कि हमारी कंट्री में विलेज को प्रमोट करने के लिए, खादी इंडस्ट्री को प्रमोट करने के लिए ये इंस्टीट्यूशन सेट किया गया है। इसका यही टारगेट है कि गांव वगैरह में स्किल से जो चीज बनाई जाती है उसको प्रमोट करना, उनके लिए मार्केट तैयार करना और लोगों को मोटिवेट करना, उनका सेल्फ कॉन्फिडेंट बढ़ाना, ये इनका मेन मकसद होता है। ठीक है, यानी कि आप ये कह सकते हैं इसके ऑब्जेक्टिव भी यही है और इसके फंक्शन भी यही है। लेकिन ये जो बात फोर्थ स्टेटमेंट में आपके बोली गई कि भी हर एक गांव में एक इंडस्ट्री सेट करना, ये इसका टारगेट नहीं है, यानी कि आप ये कह सकते हैं ये इनके ऑब्जेक्टिव में मेंशन नहीं है। बाकी तीन स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। तो करेक्ट आंसर हमारा जो हो जाएगा सी हो जाएगा। इस क्वेश्चन में आपसे Square Kilometre Array Observatory, यानी जिसे शॉर्ट में आप कह सकते हो SKAO project के बारे में क्वेश्चन पूछा जा रहा है। और आपके सामने ये तीन स्टेटमेंट है, इन तीनों स्टेटमेंट में से आपको आइडेंटिफाई करना है कि भी करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है। तो पहले बात कर लेते हैं फर्स्ट स्टेटमेंट की, जिसमें बोला जा रहा है कि square kilometre array observatory project will be aim the world's largest radio telescope once completed, यानी कि ये जो प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाएगा SKAO, तो आप कह सकते हो वर्ल्ड की ये लार्जेस्ट रेडियो टेली, टेलीको, टेलीस्कोप आप बोल सकते हो, सबसे ज्यादा बड़ा लार्जेस्ट साइज में ये टेलीस्कोप कंप्लीट हो जाएगा वर्ल्ड में। ये फर्स्ट स्टेटमेंट बोला जा रहा है। सेकंड स्टेटमेंट बोला जा रहा है it aims to study the origin of evolution of cosmic magnetics, यानी कि आप ये कह सकते हो कि हमारे जो ओरिजिन किस तरह हुआ है, हमारी लाइफ, हमारी प्लानिट के ऊपर लाइफ का आप कह सकते हो ओरिजिन कैसे हुआ, प्लानिट कैसे बना, इन सब की स्टडी करना ये इनका मेन काम है। और थर्ड स्टेटमेंट में आपसे बोला जा रहा है कि अगर हम अपनी कंट्री की बात करें तो हमारी कंट्री के बारे में बोला जा रहा है कि हमारी कंट्री भी SKAO project के थ्रू पार्टिसिपेट कर रही है और इसके अंदर जो इन्वॉल्व डिपार्टमेंट की बात करें तो वो हमारी कंट्री से है, डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी और उसके अलावा department of science and technology. यानी कि आप ये कह सकते हो हमारी कंट्री की तरफ से दो डिपार्टमेंट इसके अंदर इन्वॉल्व है, एक डीएसटी यानी कि department of science and technology और उसके अलावा department of aero atomic energy आप बोल सकते हैं। ये दोनों डिपार्टमेंट इसके अंदर काम कर रही है। तो तीनों स्टेटमेंट में से करेक्ट स्टेटमेंट चूज करना है। ऑप्शन ए की बात करें तो फर्स्ट स्टेटमेंट और सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट बताए जा रहे हैं। ऑप्शन बी की बात करें तो आपको ये फर्स्ट स्टेटमेंट और थर्ड स्टेटमेंट करेक्ट बताए जा रहे हैं। और ऑप्शन सी की बात करें, इसमें आपसे बोला जा रहा है कि सेकंड एंड थर्ड ये करेक्ट है। और ऑप्शन डी की बात करें तो तीनों ही स्टेटमेंट आपको करेक्ट दे रखे हैं। तो आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है, क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लीजिए। तो इस क्वेश्चन की अगर करेक्ट आंसर की बात करें यानी कि Square Kilometre Array Observatory की बात करें, जिसे शॉर्ट में SKO आप बोल सकते हो, ये वर्ल्ड की लार्जेस्ट टेलीस्कोप को सेटअप करने का काम किया जा रहा है। ये बात जो फर्स्ट स्टेटमेंट में आपको बोली गई थी बिल्कुल करेक्ट है। और इसके अगर हेडक्वार्टर की बात करें तो यूके बेस्ड इसका हेडक्वार्टर होने वाला है। हाँ, ये आप कह सकते हो। अगर हमारी कंट्री से अगर पार्टिसिपेशन की बात करें तो दो डिपार्टमेंट इन्वॉल्व है इसके अंदर, डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी और इसके अलावा department of science and technology, जिसे आप शॉर्ट में डीएसटी बोल सकते हो, और डीएसटी के अलावा आप कह सकते हो डीएए। ये दोनों डिपार्टमेंट हमारी कंट्री से इन्वॉल्व है। तो थर्ड स्टेटमेंट भी करेक्ट है, फर्स्ट स्टेटमेंट भी करेक्ट है। और अगर सेकंड स्टेटमेंट की बात करें जिसमें आपसे ये बोला गया कि हमारी प्लानिट के ऊपर लाइफ का ओरिजिन कैसे हुआ, इस चीज को स्टडी करना, गैलेक्सी वगैरह कैसे बने, प्लानिट वगैरह कैसे फॉर्मेशन हुआ, इसकी डीप स्टडी के लिए ये चीजें बनाई जा रही है। बेसिकली हो ये रहा है कि इस प्रोजेक्ट के अंदर जो टेलीस्कोप होते हैं टू डिफरेंट लोकेशन पे उसे सेट कर लिया जाता है, मान लीजिए लोकेशन ए और बी पे, और फिर उसको एक साथ स्टडी किया जाता है और उसे ऑब्जर्व किया जाता है चीजों को, जो भी डाटा मिलता है। और इसी चीज को ध्यान में रखते हुए साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया में इस तरह की चीजों को एक एंटीना एरो आप कह सकते हो टेलीस्कोप डिजाइन किया जा रहा है जिसे सेटअप किया जा रहा है। तो करेक्ट आंसर जो हमारा हो जाएगा, तीनों स्टेटमेंट करेक्ट होने की वजह से डी हो जाएगा। इस क्वेश्चन में आपसे गवर्नमेंट सिक्योरिटी के बारे में क्वेश्चन पूछा जा रहा है और उसी के रिगार्डिंग में आपके पास चार स्टेटमेंट दे दिए गए हैं। गवर्नमेंट सिक्योरिटी भी बोल सकते हैं आप, शॉर्ट में से जी सेक्स जी सेक भी बोला जा रहा है, जी सेक बोलिए या गवर्नमेंट सिक्योरिटी बोलिए, एक ही बात है। तो ये फर्स्ट स्टेटमेंट आपके सामने है, उसके बाद ये सेकंड स्टेटमेंट है, फिर ये थर्ड स्टेटमेंट और ये फोर्थ स्टेटमेंट। चारों स्टेटमेंट में से आपको करेक्ट स्टेटमेंट चूज करना है। फर्स्ट स्टेटमेंट बोला जा रहा है कि गवर्नमेंट सिक्योरिटी का मतलब ये होता है, ये एक डेप्ट इंस्ट्रूमेंट है गवर्नमेंट के द्वारा, जब वो किसी मनी को बोरो करती है मार्केट से। ये आपको इसके बारे में एक मीनिंग या डेफिनेशन आप बोल सकते हो, जिसके बारे में बोला जा रहा है कि गवर्नमेंट लोन लेने के लिए इस चीज का इस्तेमाल करती है। सेकंड आपसे बोला जा रहा है कि ट्रेजरी बिल जो होता है वो लॉन्ग टाइम इंस्ट्रूमेंट होता है, जिससे आप कह सकते हो मार्केट वगैरह को कंट्रोल किया जाता है, कैश फ्लो को कंट्रोल करना, करेंसी को मेंटेन करने के लिए गवर्नमेंट जो टर्म यूज करती है उसे ट्रेजरी बिल बोला जा रहा है। और ये जो इसका जो टाइम पीरियड के बारे में आपको बोला जा रहा है, ट्रेजरी बिल का फाइव ईयर से लेकर से लेकर के फोर्टी ईयर के बीच में टाइम पीरियड के लिए इशू किए जाते हैं। थर्ड स्टेटमेंट में आपसे बोला जा रहा है कि डेटेड सिक्योरिटी जो होते हैं उसके बारे में बोला, जो शॉर्ट टर्म की अगर बात करें इंस्ट्रूमेंट है, और इसके टाइम पीरियड के बारे में बोला जा रहा है कि वन वन ईयर से लेस देन, यानी कि आप ये कह सकते हो 365 से लेस देन टाइम पीरियड के लिए आप गवर्नमेंट सिक्योरिटी को लॉन्ग टर्म के लिए यूज किया जाता है, ये शॉर्ट टर्म के लिए ये आपको बताया जा रहा है। और फोर्थ में आपसे बोला जा रहा है कि ये एक तरह का जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी होती है ये tax free, not tax free होती है। Not tax free का मीनिंग समझ लीजिए कि जब कई बार हम लोग जो इन्वेस्टमेंट करती हैं तो कुछ ऐसी भी इन्वेस्टमेंट होती हैं जिसमें गवर्नमेंट हमें ये बेनिफिट्स देती है कि हमें टैक्स बेनिफिट देते हैं, उसमें हमें टैक्स नहीं पे करना होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल जैसे एलआईसी वगैरह में आप इन्वेस्ट करते हैं, एलआईसी में लगाते हैं, या पीएलआई वगैरह उसमें पैसे लगाते हैं, तो इसमें इस जो भी अमाउंट लगाते हैं उसका टैक्स आपका नहीं बनता है। उसी तरह ये बोला जा रहा है जिस तरह से फिक्स्ड डिपॉजिट की अगर बात करें इसमें आपको टैक्स पे करना पड़ता है, उसी तरह गवर्नमेंट सिक्योरिटी भी ऐसा है जिसमें टैक्स फ्री नहीं है, it means you have to pay the tax, इसके अंदर आप ये बोल सकते हो। तो ये चार स्टेटमेंट है, चारों स्टेटमेंट में से आपको करेक्ट स्टेटमेंट चूज करना है। ऑप्शन ए की बात करें तो first third first second third ये तीनों स्टेटमेंट बिल्कुल आपको करेक्ट दे रखे हैं, फोर्थ को छोड़ करके। ऑप्शन बी में आपसे बोला जा रहा है कि फर्स्ट स्टेटमेंट और फोर्थ स्टेटमेंट ये दोनों करेक्ट है। और ऑप्शन सी में आपसे बोला जा रहा है कि थर्ड स्टेटमेंट को छोड़ दीजिए, ये गलत है, बाकी तीन स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। और ऑप्शन डी में आपको चारों ही स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट बताए जा रहे हैं, यानी कि ऑल फोर आर करेक्ट. तो आपके हिसाब से करेक्ट आंसर क्या है, क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लीजिए। इस क्वेश्चन की अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो इसमें जो फर्स्ट स्टेटमेंट आपको दे रखा था, यानी कि एक तरह से इंस्ट्रूमेंट आप कह सकते हो गवर्नमेंट सिक्योरिटी के बारे में, कि इस सिक्योरिटी का यूज करके गवर्नमेंट क्या करती है, मार्केट से जब भी उसे किसी प्लान वगैरह को एग्जीक्यूट करना होता है, फंड की कमी होती है, तो गवर्नमेंट सिक्योरिटी इशू करके वो अपने पास मनी को रेस करती है, पैसा ले लेती है एक तरह से लोन के रूप में। तो फर्स्ट स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट हो गया। बाकी अगर सेकंड स्टेटमेंट की बात करें जिसमें ट्रेजरी बिल के बारे में आपसे बोला गया, इसके टाइम पीरियड जो आपको बोला गया कि फाइव ईयर से लेकर फोर्टी ईयर के बीच में होता है, ये बात बिल्कुल गलत है। इसके टाइम पीरियड जो होता है वो लेस देन वन ईयर होता है, ठीक है, ये इसका टाइम पीरियड आपको पता होना चाहिए। यूजली जो इशू किया जाता है वो थ्री मंथ्स के लिए इशू कर दिया, सिक्स मंथ्स के लिए इशू किया, ये टाइम पीरियड ज्यादातर ऐसा ही होता है कि छह महीने के लिए या तीन महीने के लिए, कई बार नौ महीने के लिए इसे इशू कर दिया जाता है। तो ये स्टेटमेंट आपका यहाँ गलत हो गया। अगर लॉन्ग टर्म की बात करें तो लॉन्ग टर्म जो पीरियड होता है वो आप कह सकते हो मोर देन वन ईयर आता है। यूजुअली जो इसको अगर government long term instrument use करती है तो उसके लिए जो टाइम पीरियड होता है फाइव ईयर से फोर्टी ईयर के बीच में होता है। और जो अब इस तरह से कह सकते हो कि भाई ये जो सिक्योरिटी डिपॉजिट के बारे में आपको शॉर्ट टर्म बोला जा रहा है, ये शॉर्ट टर्म नहीं है बल्कि लॉन्ग टर्म पीरियड के लिए इस रूल को इस्तेमाल किया जाता है। तो थर्ड स्टेटमेंट भी हमारा गलत हो गया। हाँ, फोर्थ स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। जिस तरह से फिक्स डिपॉजिट में हमें टैक्स वगैरह पेमेंट करना होता है, similarly we have to pay the taxes for the government security. यानी कि गवर्नमेंट का कोई भी आप शेयर डिवेंचर अगर आप परचेज करते हैं, उसमें आपको जो भी डिविडेंड वगैरह या फिर इंटरेस्ट वगैरह मिलता है, उसमें आपको कुछ परसेंटेज आपको टैक्स में पे करना होता है, यानी कि आपको टैक्स बेनिफिट इसमें नहीं मिलता है। तो first and fourth statement correct होने की वजह से आप कह सकते हो करेक्ट आंसर आपका बी हो गया। इस क्वेश्चन में आपसे Eravikulam National Park के बारे में क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए इसकी लोकेशन क्या है, उसके अकॉर्डिंग ही इस क्वेश्चन को आंसर आप कर पाएंगे। और फर्स्ट स्टेटमेंट में आपके लोकेशन के बारे में आपको बताया जा रहा है कि Eravikulam National Park की अगर हम बात करें, इसकी लोकेशन बोला जा रहा है कि वेस्टर्न घाट के अंदर तमिलनाडु स्टेट के अंदर ये आता है। सेकंड में आपसे बोला जा रहा है कि इस, इस नेशनल पार्क की अगर हम बात करें तो ये बोला जा रहा है साउथ के अंदर सबसे हाईएस्ट, नहीं ये थर्ड स्टेटमेंट में आपको बोला जा रहा है कि साउथ के अंदर जो सबसे हाईएस्ट पीक है एनामुडी, उसके अंदर इसकी लोकेशन है। ये आपको थर्ड स्टेटमेंट बोला गया। अब बात करते हैं सेकंड स्टेटमेंट में, जिसमें ये बोला जा रहा है कि इस नेशनल पार्क के अंदर का कि अगर ग्रासलैंड एरिया की बात करें तो बहुत ज्यादा ऊंचे ग्रासलैंड वगैरह यहाँ पर हैं, ये आप बोल सकते हैं। तो तीन स्टेटमेंट आपके सामने है, आपको करेक्ट स्टेटमेंट चूज करना था। ऑप्शन ए की बात करें ओनली सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट बताया जा रहा है, और ऑप्शन बी की बात करें फर्स्ट और सेकंड दोनों करेक्ट बताए जा रहे हैं। ऑप्शन सी में आपसे बोला जा रहा है कि first and third statement correct है, और ऑप्शन डी में आपसे बोला जा रहा है कि second and third statement correct है। तो ठीक है, करेक्ट आंसर क्या है, क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लीजिए Eravikulam National Park के बारे में। तो इस क्वेश्चन के करेक्ट आंसर के लिए सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए इसकी लोकेशन का है। इसकी लोकेशन की बात करें तो ये केरला के अंदर आप बोल सकते हैं इसकी लोकेशन है। केरला के अंदर इडुक्की डिस्ट्रिक्ट है और उस इडुक्की डिस्ट्रिक्ट के अंदर ही इसकी लोकेशन है। अगर आप इंडिया के मैप में अगर देखें तो ज्यादा क्लियर होगा आपको। ये केरला की लोकेशन आ जाती है। आप ये कह सकते हो ये वाला जो हिस्सा है, इस पूरे हिस्से की अगर बात करें ये वेस्टर्न घाट हो जाता है, ये वाला ईस्टर्न घाट हो जाता है। और केरला का ये जो पर्टिकुलर एरिया है, इस एरिया में आप कह सकते हो इसकी लोकेशन है, पर्टिकुलर इसके इस रेंज के आसपास आप बोल सकते हो इसकी लोकेशन है। तो आप ये कह सकते हो जो फर्स्ट स्टेटमेंट आपको तमिलनाडु के बारे में बोला गया कि वेस्टर्न घाट के अंदर तमिलनाडु के अंदर इसकी लोकेशन है, तमिलनाडु के अंदर इसकी लोकेशन नहीं है बल्कि केरला के अंदर लोकेशन है। डिस्ट्रिक्ट आपको याद रखना है इडुक्की डिस्ट्रिक्ट के अंदर इसकी लोकेशन है। और इसकी अगर हाइट की बात करें two thousand six, twenty six hundred ninety five metre high, high level पर ये लोकेटेड है। और ये साउथ का आप कह सकते हो कि भी इस पार्क का ये हाईएस्ट पीक है जहां पे इसकी लोकेशन है। तो थर्ड स्टेटमेंट जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो गया।
और सेकंड स्टेटमेंट की, की बात करें वो भी बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि यहाँ पे ग्रासलैंड वगैरह के बारे में बोला जा रहा है हाईएस्ट है, वो भी बात भी बिल्कुल करेक्ट है। और ये माना गया है कि इस रीजन के अंदर हमारी इंडियन ग्रासोफर की स्पीसीज पाई जाती है और उसे 1964 में इसे आ, कह सकते हो कि आईयूसीएन की जो रेड लिस्ट है उसके अंदर रेड बुक में इसे इस स्पीसीज को मेंशन किया गया है। तो करेक्ट स्टेटमेंट की बात करें तो थर्ड और सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट होने की वजह से हमारा आंसर डी हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो में इतना ही है। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। कमेंट करके बताइए आपका स्कोर कितना रहता है। स्क्रीन पर आपकी ये वीडियो आई है, इसे प्ले करके जरूर देखिए और रिवीजन करिए। कोई डाउट है, कोई सजेशन है, वो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। इसके अलावा अगर टेलीग्राम ग्रुप अभी तक ज्वाइन नहीं किया है, ज्वाइन कर लीजिए और बाकी सारी यूजफुल लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज की इस वीडियो में इतना ही है। चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन और प्रेस कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। Thanks for watching.